नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका इस वीडियो में, जिसमें हम देखेंगे पर्यावरण अध्ययन के कुछ अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्नों को, जो कि आपकी प्रीवियस ईयर परीक्षा में बार बार रिपीट होते रहते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। किसके दूध में वसा की सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है? तो वसा की जो सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है वो रेनडियर के दूध में पाई जाती है। ऊँट अपने कुबड़ का उपयोग किस कार्य के लिए करता है? तो ऊँट जो अपने कुबड़ का उपयोग करता है वसा के संग्रह के लिए। अगला प्रश्न है, किसकी उपस्थिति के कारण दूध का रंग दूध का रंग जो पीला हो जाता है? तो किसकी उपस्थिति के कारण हो जाता है? कैरोटीन की उपस्थिति के कारण जो है दूध का रंग पीला हो जाता है। दूध को किस ताप पर पाश्चराइज किया जाता है? तो दूध को जो किया जाता है बासठ डिग्री सेल्सियस पर पाश्चराइज किया जाता है। किसकी उपस्थिति के कारण दूध का रंग जो सफ़ेद होता है? तो दूध का रंग जो सफ़ेद होता है वो कैसीन की उपस्थिति के कारण दूध का रंग सफ़ेद होता है। अगला प्रश्न है, पारिस्थितिकी के अंतर्गत किस पारस्परिक अध्ययन का अध्ययन जो किया जाता है? पारस दूध को किस ताप पर पाश्चराइज किया जाता है? तो दूध को जो बासठ डिग्री सेल्सियस पर पाश्चराइज किया जाता है। किसकी उपस्थिति के कारण दूध का रंग सफ़ेद हो जाता है? तो कैसीन की उपस्थिति के कारण जो है दूध का रंग सफ़ेद हो जाता है। पारिस्थितिकी के अंतर्गत किसका पारस्परिक अध्ययन किया जाता है? तो इसमें किया जाता है वातावरण और जीव समुदाय का अध्ययन किया जाता है। ऊर्जा का प्रभाव एक ही दिशा में होते हुए भी कई पथों से गुजरता है। किसमें गुजरता है? तो वो गुजरता है खाद्य जाल में। एक संपूर्ण समुदाय के सभी जीवों में संबंध स्थापित करता है। तो संपूर्ण समुदाय के सभी जीवों में जो संबंध स्थापित करता है वो करता है खाद्य जाल। संख्या का संबंध दिखाने वाला चित्र क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है जीव संख्या का पिरामिड। हाइड्रोफाइट क्या है? हाइड्रोफाइट एक जलीय पौधा है। डॉक्टर वर्गीज कुरियन, वर्गीज जॉन कुरियन किस क्षेत्र से संबंधित हैं? तो डॉक्टर वर्गीज जॉन कुरियन जो है दुग्ध विकास उद्योग से संबंधित हैं। भारत में श्वेत क्रांति की शुरुआत किस वर्ष हुई? तो भारत में जो श्वेत क्रांति की शुरुआत हुई थी वो 1970 ईस्वी में हुई थी। गरीबों की गाय के नाम से किसे जाना जाता है? तो गरीबों की गाय के नाम से बकरी को जाना जाता है। किसकी उपस्थिति के कारण देसी घी में एक विशेष प्रकार की सुगंध जो है पाई जाती है? तो डाई एसिटिल के कारण जो है देसी घी में सुगंध पाई जाती है। अगला प्रश्न है, किसान का मित्र की उपमा किसे प्रदान की जाती है? तो किसान के मित्र की जो उपमा है वो कछुआ, वो केंचुआ और सर्प को प्रदान की जाती है।
अगला प्रश्न है, संसार का सबसे बड़ा परितंत्र कौन सा है? संसार का जो सबसे बड़ा परितंत्र है वो सागर है, यानी कि समुद्र है। वनस्पतियों के सड़ने से कौन सी गैस निकलती है? तो वनस्पतियों के सड़ने से मीथेन गैस निकलती है। पर्यावरण विकास हेतु राष्ट्रीय संरक्षण नीति की स्थापना कब की गई? तो इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में। शहद में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा लगभग कितने प्रतिशत होती है? तो वो होती है अठहत्तर प्रतिशत। कितने प्रतिशत? अठहत्तर प्रतिशत। अधिकांश पौधे नाइट्रोजन को नाइट्रेट के रूप में ग्रहण करते हैं। धान का पौधा नाइट्रोजन को किस रूप में ग्रहण करता है? तो वो करता है अमोनियम के रूप में। किस रूप में? अमोनियम के। मोहर नामक ऊन अंगोरा नामक नस्ल से प्राप्त की जाती है। यह किसकी नस्ल है? तो ये जो बकरी की नस्ल है और ये बहुत ही ठंडे प्रदेशों में पाई जाती है, जम्मू एंड कश्मीर की तरफ। और इसी बकरी की ऊन से जो क्या पश्मीना शॉल बनाई जाती है। जल प्रदूषण को मापने के लिए कौन सी परीक्षा की जाती है? तो जल प्रदूषण को नापने के लिए जो परीक्षा बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड, यानी कि जल में घुली ऑक्सीजन की मात्रा से उसके जल प्रदूषण की माप की जाती है। अगला प्रश्न है, मोटर कार से उत्पन्न प्रदूषण प्रदूषक जो मानसिक रोग पैदा करता है कौन सा है? तो सीसा। अगला प्रश्न है, ऊर्जा के किस रूप में प्रदूषण की समस्या जो नहीं होती है? तब होती है सौर ऊर्जा में प्रदूषण की समस्या नहीं होती है। वह क्रिया जिसके द्वारा हरे पौधे वायु के संतुलन को बनाते हैं तो उसे कहते हैं प्रकाश संश्लेषण की क्रिया। जल की शुद्ध प्रकृति प्रकृति जो है कैसी होती है? तो जल की शुद्ध प्रकृति जो होती है वो उदासीन होती है। मौसम को प्रभावित करने वाला कारक है तो ताप, वायु और वर्षा ये जो है मौसम को प्रभावित करने वाले कारक हैं। यूट्रिकुलेरिया, नेपेंथिस, डायोसेरा और ड्रोसेरा कैसे पौधे हैं? तो ये जो है कीट भक्षी पौधे हैं। ये अपनी नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए कीटों को खाते हैं। अगला प्रश्न है, खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा का प्रभाव किस दिशा में होता है? तो खाद्य श्रृंखला में जो ऊर्जा का प्रभाव होता है वो एक ही दिशा में होता है। जल प्रदूषण नियंत्रण एवं निवारक अधिनियम कब पारित हुआ? तो ये पारित हुआ था उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में। नाबार्ड, नाबार्ड क्या है? नाबार्ड जो है कृषि सहायता, कृषि सहायक एक विशिष्ट बैंक है। कृषि सहायक एक विशिष्ट बैंक है। यूरिया में कितने प्रतिशत नाइट्रोजन होता है? तो यूरिया में जो होता है छियालीस प्रतिशत नाइट्रोजन होता है। अम्लीय जल द्वारा इमारतों के क्षरण को क्या कहा जाता है? तो अम्लीय जल द्वारा जो इमारतों के क्षरण को कहा जाता है उसे कहते हैं स्टोन कैंसर। अंतर्राष्ट्रीय मानक के अनुसार कितने डेसिबल से अधिक की ध्वनि प्रदूषक मानी जाती है? तो 45 डेसिबल से अधिक की ध्वनि जो है प्रदूषक मानी जाती है अंतर्राष्ट्रीय मानक के अनुसार।
कौन सा ग्रह सूर्य के सबसे नज़दीक है? तो सबसे नज़दीक जो ग्रह है वो है बुध ग्रह, जो सूर्य के सबसे नज़दीक है। और पृथ्वी के जो सबसे नज़दीक है वो है शुक्र ग्रह। सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो सौरमंडल का जो सबसे बड़ा ग्रह है वो बृहस्पति है। दुनिया कितने टाइम जोन में बटी हुई है? बटी हुई है तो वो 24 टाइम जोन में बटी हुई है। एग मार्क प्रमाणित करता है, तो एग मार्क जो क्या प्रमाणित करता है? कृषि उत्पाद को प्रमाणित करता है। दुनिया का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, तो एंजल जलप्रपात जो है वो दुनिया का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। श्रीहरिकोटा किस राज्य में स्थित है? तो सर श्रीहरिकोटा जो आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है। क्षेत्रफल के अनुसार भारत का सबसे छोटा राज्य, तो भारत का जो सबसे छोटा राज्य है क्षेत्रफल के अनुसार वो गोवा है। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान जो है वो उत्तर प्रदेश में स्थित है। जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? तो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क जो है उत्तराखंड में स्थित है। फूलों की घाटी किस राज्य में स्थित है? तो फूलों की घाटी जो है वो उत्तराखंड के चमोली जिले में स्थित है। सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? सिमलीपाल जो राष्ट्रीय उद्यान है वो उड़ीसा राज्य में स्थित है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में स्थित है। सुंदरवन डेल्टा का आकार कैसा है? तो सुंदरवन डेल्टा का जो आकार है वो त्रिभुजाकार है। रण रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान जो है वो राजस्थान में स्थित है। तो दोस्तों ये थे पर्यावरण अध्ययन के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। उम्मीद करता हूँ आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।